हेलो फ्रेंड्स, दिवाली आने वाली है और ज़रूरी नहीं है कि हम वही पकोड़े और कचौरियाँ बनाते रहें तो हमें अलग अलग डिश ट्राई करते रहना चाहिए और आज हम बना रहे हैं मेदू वड़ा। ये देखिए, हमने एक कप उड़द की दाल को तीन चार घंटे के लिए भिगो दिया था। ये हमने धुली हुई उड़द की दाल ली है और इसको स्ट्रेनर में डाल के रख दिया था ताकि एक्स्ट्रा पानी इसका निकल जाए। अब इसे मिक्सी में डाल के और ये देखिए, मैं थोड़ा सा चला रही हूँ, फिर इसको चम्मच से हिला रही हूँ, फिर थोड़ा सा चलाऊँगी, क्योंकि अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो पीसने के लिए फिर हमें इसमें पानी डालना पड़ेगा, तो पानी हमें नहीं डालना है। कई चीज़ों में थोड़ी सी मेहनत लगती है लेकिन टेस्ट बहुत अच्छा आ जाता है। तो ऐसे बार बार चलाने से, बार बार हिलाने से ये एकदम देखिए कितने आराम से पिस गई है। अब इसे कम से कम हम पाँच मिनट तक फेंटेंगे ताकि ये बिल्कुल हल्की हो जाए। हल्की कैसे होती है वो मैं आपको बताऊंगी। इसको लगातार फेंटते रहेंगे और हमेशा जब आप ऐसे फेंटने वाला या चलाने वाला काम करते हैं तो बर्तन बड़ा लें। अगर आप बर्तन छोटे लेते हैं तो हमारा दिमाग दो जगह डाइवर्ट हो जाता है कि हमने ठीक से काम करना है या उस चीज़ को गिरने से बचाना है। ये देखिए ये कितना हल्का हो चुका है। मैं आपको दिखाती हूँ कि हल्का होने का मतलब क्या होता है। इसका छोटा सा पीस लीजिए और एक पानी की कटोरी में इसको डालकर देखिए। अगर ये पीस तैरने लगा है तो आपका डो परफेक्ट हो चुका है और अगर ये डूब रहा है तो आपको थोड़ी सी मेहनत और करनी पड़ेगी टेस्ट लाने के लिए। अब हम डालेंगे इसमें दो हरी मिर्च, मैंने बहुत ही बारीकी से काटी हुई है, जीरा एक चम्मच, काली मिर्च, ये हमने कुटी हुई काली मिर्च ली है एक चम्मच, हींग, हींग ज़रूर डालें इसमें, एक इंच अदरक का टुकड़ा हमने कद्दूकस कर लिया है। अब इसे एक बार फिर अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। आप सोच रहे हैं कड़ी पत्ता नहीं डाला, अगर साउथ की हम डिश बना रहे हैं तो जी हाँ, मैं भी आपको दिखाऊंगी। हमने थोड़ा सा इसमें सोडा डाला है, दो चुटकी के बराबर हमने सिर्फ सोडा डाला है। और ये देखिए कड़ी पत्ते को हमने थोड़ा सा गर्म ही घी में डालकर और उसको हीट कर लिया है। जब आप ऐसे करेंगे तो इसका टेस्ट अलग ही हो जाएगा। और काम ध्यान से कीजिए, कहीं आप गरम-गरम तेल में हाथ पे ना लग जाए।
क्योंकि हम लोगों को तो आदत होती है, लेकिन आप फ़र्स्ट टाइम कर रहे हैं तो आप इस वक्त स्पून का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये हमारा डो परफेक्ट तैयार हो चुका है। अब देखिए हाथ गीला कीजिए, थोड़ा सा पीस उठाइए। पीस आपका ये डो हाथों पे चिपकना नहीं चाहिए और इसमें बीच में उंगली अंगूठे से छेद कीजिए और बड़ी आसानी से उंगलियाँ हिलाने पर ये डो आपका कढ़ाई में आ जाएगा। कढ़ाई को हमने पहले हीट तेज कर लिया था और अब इस टाइम हमारी हीट बिल्कुल मंदी की हुई है हमने। एक और बनाएँगे। अभी इसे हिलाना नहीं है, एक साइड से हम इसे पकने देंगे। अगर आप इसे हिलाने की कोशिश करेंगे, ये देखिए, पहले हिलाने की कोशिश करेंगे तो इनकी शेप और सारा ये बेकार हो जाएगा। अब इसे दो दो सेकंड बाद पलटते रहिए, थोड़ा सा सीख जाए फिर पलट दीजिए, क्योंकि हमने इन्हें बिल्कुल क्रिस्प बनाना है। फ्रेंड्स, मैं तो आपको ये सिखा रही हूँ और आपने क्या करना है, आपने इस चैनल को फटाफट SBSCRIBE कर लेना है, क्योंकि जब SBSCRIBE करेंगे और बेल आइकन का बटन दबाएँगे तभी तो आपकी मेरी हर नोटिफिकेशन आप लोगों के पास पहुंचेगी और तभी आप इतने सिंपल तरीके से रेसिपियां बनानी सीखेंगे। ये देखिए एकदम करारी हो चुकी है। पसंद आ रही है आपको तो लाइक और शेयर तो ज़रूर करेंगे। अगर चीज़ पसंद आती है तो उसे लाइक करने का बनता है, तो आप लाइक ज़रूर करें। और दिवाली पर पकोड़े से हटके थोड़ा सा कुछ और बनाएं। जी हाँ, वड़े बनाएं इमली की चटनी और नारियल की चटनी के साथ। इसकी recipe मैंने दी हुई है, आप मेरे उसमें जाके देख सकते हैं। Thank You for watching.